नमस्कार दोस्तों सवागत है अपका BKL राउंडर चैनल पर दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि बुखार की किसी भी तरह की समस्या हो चाहें आपको टाइफाइड हो चाहें मलेरिया हो चाहें जाड़ा लगके बुखार आता हो या चिकन गुनिया हो इन सभी प्रकार के बुखारों में किस दवाई का इस्तेमाल करें कि आपको लाब हो जाएं तो दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे ये गिलोए सीरप है ये गिलोए सीरप है और इसका रेट जो है एक सव तस रुपए है ये सब भी प्रकार के बुखार जैसे डेंगु, मलेरिया, चिकन गुनिया, टाइफाइड में अत्यंतलाव दायक है ये यूज की हुई इसका पूरा अनुभव है हमें ये बहुत ही बढ़िया सीरप होती ह इसकी सेवन विधी दोस्तों ये है कि बारह साल से उपर के जो मरीज है वो साड़े साथे मेल सीरप सुबे साड़े साथे मेल सीरप साम को आधा गिलास गरम पानी में डाल कर पियें सुबे आधा गिलास गरम पानी कर लें साड़े साथे मेल सीरप डालने और पी लें इसी त दोस्तों एक बताना चाहूंगा इसे आप ध्धान पुर्बख सुन ले यदि किसी पेशेंट को ज्यादा सीरियस भुखार है भुखार में ज्यादा उसकी हाला सीरियस हो गई है तो उसको यह सीरप नहीं पिलानी है इसको जो है डाक्टर से मिलें, डाक्टर से संपरक करें, उसके परामार सानुसार और जो भी डारेक्शन दें, डाक्टर साहब, उनके परामार सानुसार दबाई कराएं, और चेक अप जो भी वो कहें, वो करवाएं, उसमें इस सीरफ का इस्तेमाल नहीं करना है, जो सीरियस सिच्वेशन उन मरीजों को इस सीरफ का इस्तेमाल नहीं करना है यह ऐसे लोगों को इस्तेमाल करनी है जिनको नरमली बुखार छोड नहीं रहा है आत पहरों में दर्द हो रही है मुह में कड़वा हथ है स्वाद नहीं अच्छा है कोई चीज खाने में अच्छी नहीं लगती है कड़ लगती है तो ऐसे लोगों के लिए यह सीरफ होती है तो मैं आपको फिर से बताना चाहूंगा कि सीरियस जो मरीज है उनको इसका इस्तेमाल ना करवाएं वो लोग डाक्टर से मिलें और डाक्टर की सलाह और जो भी डाक्टर के हैं उनके अनुसार ही इलाज डाक्टर के द्वारा करवाएं तो यदे दोस्तों कोई भी आपका जान पहचान वाला या आपके घर में या कोई रिष्टेदार या दोस्त किस कोई भी व्यक्ति ऐसा है जिसे आप जानते हैं और उसको बुखार की समस्या है मुह में कड़वाहट रहती भूंग नहीं लगती है मुह का टेश्ट सहीं नहीं है तो इसको दोस्तों इस सिरक का इस्तेमाल कर रएं ऑर इसका लाब उठवाएं इस सिरक का जब वट इस्तेमाल करेंगे तो उनको फायदा जरूर होगा दोस्तों हमारे चैनल पर आपको इसी तरह के स्वास्त वीडियो मिलते रहते हैं तो दोस्तों यदि आपको मेरे वीडियो की जानकारी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक कर दें, सेर कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें कि दोस्तों सब्सक्राइब करने में आपका कुछ नहीं जाते है और हमें अच्छ certaines वीदियो ने के लिए प्रेरना मिलती है तो आज क्या वीडियो दोस्तों ज्यादा लंबा नहीं करेंगे लेते हैं आज के वीडियो से विधा मिलेंगे फिर नए स्वास्ते वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिए, खुस रहिए, सुस्त रहिए, मस्त रहिए, जय हिन, जय भारत, जय स्री राम